एक तहसील के बाहर विजय अपनी पानी पूरी का ठेला लगाया करता था और उसके ठेले पर जो पानी पूरी थी वह बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट वह अपने गोलगप्पों को बनाया करता था। लोगों की लाइन लगा करती थी उसके ठेले के पास और लोगों का नंबर भी बड़ी मुश्किल से आया करता था। कई बार उस तहसील के अंदर से जो अफसर होते हैं वह भी उसकी पानी पूरी मंगा कर खाया करते थे और वहाँ के जो भी और पास के जितने भी लोग थे सभी में उसकी पानी पूरी की चर्चा हुआ करती थी कि भाई बहुत स्वादिष्ट पानी पूरी बनाता है। एक दिन क्या होता है, विजय सुबह सुबह अपने ठेले को लगा रहा था, बर्तन वगैरह जमा रहा था, तभी 10 और 11 बजे का टाइम होता है। उस तहसील की एसडीएम गाड़ी में आती है, मुंह पर मास्क लगा हुआ था और जो ठेले वाला होता है जिसका नाम होता है विजय, उसके मुंह पर भी तौलिया ढका हुआ था। लेकिन जब वह वहाँ से गुजरती है तो वह भी कहती है कि इसके जो गोलगप्पे हैं, पानी पूरी हैं, बहुत स्वाद हैं। तो अपने ड्राइवर से कहती है इनसे पानी पूरी लेकर आओ। तो ड्राइवर उनसे पानी पूरी लेकर आता है और मैडम को गाड़ी में खिलाता है, एसडीएम मैडम को। लेकिन मैडम अगले ही क्षण उस पानी पूरी वाले का चेहरा देख लेती है। जैसे ही स्वापी से वह अपना चेहरा पोंछ रहा होता है, तभी मैडम अपने ड्राइवर से कहती है चलो ड्राइवर हम ऑफिस में चलते हैं। तो ड्राइवर तो ड्राइवर उस मैडम को ऑफिस में ले जाता है। उसकी कुछ ही देर बाद तहसील में से एक आदमी आता है और जो विजय होता है पानीपुरी वाला, उससे कहता है कि तुम्हें एसडीएम ने बुलाया है। अब विजय यह देख करके बड़ा हैरान है कि एसडीएम ने मुझे क्यों बुलाया है, क्या मुझसे कोई गलती हो गई? उससे पूछता है उस आदमी से, लेकिन वह आदमी कहता है कि मुझे नहीं पता, एसडीएम ने बुलाया, तुम वहाँ पर जाओ। तो अब विजय डरता हुआ कांपता हुआ एसडीएम के पास पहुँच जाता है। एसडीएम के कमरे में जैसे ही वह घुसता है तो देखता है एसडीएम की कुर्सी पर जो भी औरत बैठी थी वह उसकी तलाकशुदा पत्नी थी। दोस्तों, उसे देखकर वह एकदम से चकित हो जाता है, हैरान रह जाता है, लेकिन एसडीएम ने तो उसको पहले ही देख लिया था। दरअसल दोस्तों, यह घटना बनारस के मुगल सराय में घटती है। घटना तो घटती है कानपुर में, लेकिन बनारस के मुगल सराय में रश्मि नाम की लड़की रहा करती है, जो कि बहुत अमीर है, माँ बाप बहुत अमीर हैं और कोई घर में कोई कमी नहीं है, ना ही पैसों की कमी है, ना ही कोई किसी भी चीज़ की दिक्कत है। रश्मि जवान हो जाती है। रश्मि आगे पढ़ना चाहती थी, पढ़ लिख कर बड़ा अफसर बनना चाहती थी, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं बेटी पढ़ाई लिखाई तो शादी के बाद भी होती रहेगी, तुम पहले शादी कर लो, अपना घर बसा लो। तो रश्मि अपने माँ बाप की बात को मना नहीं कर पाती है। रश्मि के लिए एक लड़का ढूंढा जाता है जिसका नाम होता है विजय। विजय जो कि खूब उसके पास प्रॉपर्टी थी, कई दुकानें थी, दुकानों को बाज़ार में दुकानें थी और दुकानों को वह किराए पर दिया करते थे। बहुत सारा पैसा धन उनके पास था, खेत भी थे उनके पास और घर में सिर्फ माँ बाप थे और अकेली औलाद उनकी विजय था।
यानी कि माँ बाप थे और विजय था और बहुत सारी प्रॉपर्टी थी। तो उस विजय नाम के लड़के को रश्मि की शादी के लिए ढूंढ लिया जाता है। तो उनकी बड़े धूमधाम से शादी करवा दी जाती है और पहले यह बात तय कर ली गई थी। विजय से कहा गया था कि भाई हमारी बेटी रश्मि शादी के बाद पढ़ना चाहती है। विजय ने कहा था कि कितना भी पढ़ ले, हमें कोई दिक्कत नहीं है, पैसे लगानी तो हैं, पैसे हम लगा देंगे। दोस्तों, शादी बड़े धूमधाम से होती है और शादी के बाद रश्मि बड़ी खुश थी क्योंकि विजय उससे बहुत प्यार किया करता था। शादी के एक महीने गुजरता है, दूसरा महीना गुजर जाता है। जैसे ही दूसरा महीना गुजरता है तो विजय का एक दोस्त उसके पास आता है और कहता है कि भाई मैं तो बाहर गया हुआ था, मुझे तो पता लगा कि तुम्हारी शादी है। विजय कहता है कि हाँ यार, मेरी शादी हो चुकी है और तुम आए भी नहीं थे, तुम्हारा, तुम्हें मैंने फ़ोन भी किया था कि शादी में आ जाओ। तो वह दोस्त कहता है कि चलो मैं तब तो नहीं आया, काम में बिजी था, तुम मुझे अपनी शादी की पार्टी दे दो। तो विजय कहता है कि चलो ठीक है, पार्टी तो मैं तुम्हें दे दूंगा, लेकिन मैं नहीं पीता खाता हूँ, तुम पार्टी तुम ही कर लेना, तुम ही खा पी लेना, शराब वगैरह जो भी कुछ पिए। तो वह दोस्त उसको अपने साथ ले जाता है, शराब लाई जाती है और शराब वह दोस्त बैठकर पीने लगता है। विजय से कहता है कि भाई शादी तो तुम्हारी है और पार्टी सिर्फ मैं कर रहा हूँ, ये तो बड़ी नाइंसाफ़ी है, थोड़ा सा तो तुम्हें भी पीना होगा। एक गिलास उसको भी पिला देता है। एक गिलास पीने के बाद अब विजय को शराब अच्छी लगने लगती है तो वह दूसरा गिलास भी पीता है, तीसरा भी पीता है और इसी तरह से खूब नशे में टुन हो जाता है। पार्टी ख़त्म करने के बाद विजय जब वापस अपने घर पहुंचता है तो उसकी पत्नी रश्मि देखती है कि वह नशे में आया है। वह अपने पति को समझाती है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, ये नशे के पीछे मत पड़ो, ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। दोस्तों उसको ऐसा समझाती है अच्छी तरह से और वह सो जाता है। रश्मि समझती है कि अब यह समझ गया है। दूसरा दिन होता है तो वह दोस्त फिर आता है कि चल, चलो चलते हैं, पार्टी करते हैं। विजय को रात का चस्का लग गया था कि भाई शराब पीने के बाद तो मज़े ही मज़े हैं। विजय फिर से चला जाता है क्योंकि विजय के पास पैसों की तो कोई कमी थी नहीं और जो उसके दोस्त थे उनके पास पैसे हुआ नहीं करते थे, तो वह विजय को अपना गहरा मित्र माना करते, उसको फोटो पर चढ़ा दिया करते थे, उसकी झूठी तारीफ करके उससे शराब वगैरह पी लिया करते थे और विजय भी अब उनकी पार्टी में शामिल होने लगा था। अब धीरे धीरे समय गुजरता है तो विजय ज़्यादा शराब पीने लगता है। उसकी पत्नी रश्मि ने पहले तो उसे माफ़ किया, लेकिन बाद में उससे कहा कि तुम नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊंगी, क्योंकि जिस चीज़ के पीछे तुम लगे हो, शराब के पीछे, यह दुनिया तबाह कर देती है, लोगों के घरों को बर्बाद कर देती है। दोस्तों विजय अभी भी नहीं मानता, शराब के नशे में धुत रहा करता और अब तो वह दिन में भी शराब पीने लगा था। तो रश्मि अपने पिता के पास फ़ोन करती है और पिता से कहती है, बाबूजी विजय तो शराब पीने लगा है, शराब का आदी हो चुका है और मेरी यहाँ पर पढ़ाई भी नहीं हो पाती है, इससे लड़ाई झगड़े में मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ। तो रश्मि का पिता कहता है कि बेटी तुम मेरे पास आ जाए, यहाँ से पढ़ाई लिखाई कर लेना। तो रश्मि अपने पिता के घर चली जाती है और वहाँ पर पढ़ाई लिखाई में जुट जाती है। इधर जो विजय होता है वह शराब के नशे में धुत रहा करता। धीरे धीरे उसका पैसा ख़त्म हो जाता है और उसके पिता की मौत हो जाती है और माँ रह जाती है जो कि बहुत ही वृद्ध थी। अब उसके ऊपर कोई पूछने तासने वाला तो था ही नहीं, पिता की मौत हो चुकी थी।
शराब के नशे में धुत रहने लगा तो घर में जितने भी पैसे थे वह सारे खर्च हो गए थे। अब उसके पास प्रॉपर्टी बची थी, दुकानें बची थी। तो जो आस पड़ोस के लोग होते हैं, क्योंकि सबको पता लग जाता है, जो शराब के पीछे पड़ गया तो समाज के लोग उसके पीछे पड़ जाते हैं कि भाई तेरी फलानी प्रॉपर्टी है, फलानी दुकान है, उसको तू हमें दे दे, तुझे पैसों की तो ज़रूरत होगी। तो इसी तरह से उसके पीछे भी लोग लगने लगते हैं कि तुम्हारी एक दुकान मुझे दे दो, मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा। और दोस्तों वह अपनी दुकानों को बहुत ही सस्ते में लोगों को दे देता है, मतलब एक तरह से गिरवी रखता है कि भाई इतने पैसे मुझे दे दे, दस हज़ार बीस हज़ार, इतने दिन तू इस दुकान को यूज़ कर ले, जिस दिन मेरे पास दस हज़ार बीस हज़ार हो जाएंगे मैं तुम्हें दे दूंगा, तुम मेरी दुकान को वापस दे देना। इस तरह से करके वो अपनी सारी दुकानों को दस दस बीस बीस हज़ार रुपये में गिरवी रख देता है। सोचने की बात है दोस्तों, जो दुकानें सोलह पंद्रह बीस लाख की होती है एक दुकान नॉर्मली हर जगह पर, उस दुकान को वह सिर्फ दस बीस हज़ार रुपये के लिए गिरवी रखकर शराब पी रहा था। सारी दुकानों को गिरवी रख देता है। अब खेत की बारी आती है तो खेतों को भी वह सस्ते में गिरवी रखने लगता है बीस तीस हज़ार रुपये में, कि भाई यह भी सोचता था कि भाई बीस तीस हज़ार में गिरवी रखूँगा तो दोबारा से छुटा लूँगा, क्योंकि कम पैसे हैं तो कम पैसे में छुटा लूँगा। लेकिन शराबी के पास कभी पैसे इकट्ठा नहीं हुआ करते हैं, यह भी बात है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, अब धीरे धीरे वह सारी प्रॉपर्टी को सस्ते में गिरवी रख देता है, तकरीबन डेढ़ से दो लाख रुपए में सारे खेतों को और सारी दुकानों को, जो कि दस बारह दुकान थी। अब उसके पास कुछ था भी नहीं गिरवी रखने के लिए। दुकान वालों से कहता तो वह कह देते कि पहले हमारे दस हज़ार रुपये दो, तब हम दुकान खाली करेंगे। इसी तरह से वह चल रहा होता है। अब उसको लगता है कि भाई अब तो मैं बर्बाद हो गया, ना ही पड़ोस के लोग दुकानों को खाली करने वाले थे, ना ही ज़मीन को वापस दे रहे थे। अब वह भूखा मरने लगता है। उसकी बूढ़ी माँ थी, उसका भरण पोषण कैसे होगा, क्योंकि कमाई के सारे साधन ठप पड़ चुके थे। दोस्तों अब वह अपने बचपन के दोस्त से मिलता है और उससे कहता है कि यार मुझसे गलती हो गई, मैंने अपनी ज़िंदगी को तबाह कर लिया। मेरी पत्नी ने तो मना भी किया था शराब वगैरह नशे के चक्कर में मत पड़, लेकिन मैं ही नहीं माना, मुझे बड़ा चस्का लगा था। अब तू मुझे ऐसा काम करवा दे, मेरी माँ है बूढ़ी, उसका पेट भर जाए और मेरा पेट भर जाए, अब मैं शराब नहीं पीऊँगा। तो उसका जो दोस्त होता है वह वहीं पर कानपुर में तहसील के सामने उसका रहरी का काम करवा देता है, ठेला लगवा देता है गोलगप्पे बेचने की। दोस्तों यहाँ पर जो विजय था उसके अंदर कारीगरी थी, वह गोलगप्पे इतने स्वाद बनाने लगता है कि वहाँ कर के जो लोग होते हैं उनका वह फेवरेट गोलगप्पे वाला बन जाता है और उसके गोलगप्पों की पानीपुरी की पूरे इलाके में चर्चा होने लगती है। यह चर्चा तहसील के अंदर तक भी जाती है। तहसील के लोग भी, अफसर भी उसकी गोलगप्पे मंगाकर खाया करते थे। उधर उसकी जो पत्नी थी रश्मि, वह इतना पढ़ती लिखती है कि वह एसडीएम बन जाती है और एसडीएम बनकर उसी तहसील में उसकी पोस्टिंग हो जाती है। दोस्तों उसी तहसील में जैसे उसकी पोस्टिंग होती है तो लोग कहते हैं कि यहाँ पर एक गोलगप्पे वाला है, बहुत ही स्वादिष्ट गोलगप्पे बनाता है। तो मैडम भी मंगवाती है गोलगप्पे लेकर आओ। मैडम जैसे ही उन गोलगप्पों को खाती है, विजय ने जो बनाए थे वह उसको बड़े स्वाद लगते हैं और कहती है तो बड़ा अच्छा गोलगप्पे बनाता है। फिर मैडम एक दिन घर से आ रही थी, गोलगप्पे की दुकान खुली हुई थी, तहसील के दरवाजे पर ही वह रेहड़ी लगी हुई थी। तो वह उससे गोलगप्पे ड्राइवर से लाने के लिए कहती है तो गोलगप्पे खा रही थी, तभी उसकी नज़र विजय के ऊपर पड़ जाती है तो वह देखती है यह तो उसका पति है। तो उस समय वह कुछ नहीं कहती है, तहसील के अंदर चली जाती है और एक आदमी को भेजती है कि गोलगप्पे वाले को बुला कर लाओ। विजय जब वहाँ पर जाता है और कुर्सी पर, एसडीएम की कुर्सी पर अपनी पत्नी को देखता है तो वह परेशान सा, हैरान सा हो जाता है और शर्मा जाता है। उसको शर्म आने लगती है कि मैंने अपनी ज़िंदगी तबाह कर ली, जबकि मेरे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी थी और मेरी पत्नी ने पढ़कर एसडीएम की पोस्ट हासिल कर ली। लेकिन उसकी पत्नी भी बहुत ही अच्छी औरत थी। वह उससे कहती है बैठो। वह बैठ जाता है और पूछती है क्या हुआ। वह कहता है कि शराब में मेरा सब कुछ बिक गया, मेरी माँ है और पिताजी की मौत हो चुकी है, उसका पेट भरने के लिए मुझे सब कुछ करना पड़ता है। यानी कि वह आदमी भी बिल्कुल बातों को छुपा नहीं रहा था, सारी चीज़ें स्पष्ट अपनी पत्नी के सामने बोल रहा था। उसकी पत्नी कहती है, पत्नी उसकी देखना चाहती है कि यह सुधरा है या नहीं सुधरा है। वह अब अपने पति से कहती है कि ऐसा करो, तुम यहाँ पर ठेला नहीं लगाओगे और ये बात किसी को नहीं बताओगे कि मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, तुम गाँव जाओ। और अपने पति की जेब में वो ढाई लाख रुपए रखती है और पत्नी पति से पूछती है तुम्हारी ज़मीन जायदाद, तो बता देता है कि अड़ोसी पड़ोसियों ने सस्ते में ही मेरी ज़मीन को हड़पा हुआ है। तो एसडीएम साहिबा कह देती है कि तुम घर जाओ, ढाई लाख रुपए उसके जेब में रखती है, कहती है अपने घर को सेट करवाओ। और उसके बाद वह उस इलाके के एसडीएम के पास फ़ोन करती है और कहती है कि इस विजय नाम के आदमी की ज़मीन को पड़ोसियों ने हड़पा हुआ है, उस ज़मीन को वापस करवाओ। उसकी ज़मीन वापस करवा दी जाती है। उसके बाद ये दोनों पति पत्नी फ़ोन पर बातें करते हैं। तो कुछ दिनों के बाद अब पत्नी को समझ में आ जाता है कि उसका पति विजय वाकई में ही सुधर गया है। तो अपने पति के पास जाती है और अपनी सास से मिलती है, उसके पाँव छूती है। वह अपना तबादला अपने होम डिस्ट्रिक्ट में तो नहीं करवा सकती थी जहाँ पर वह रहती थी, वह अपना तबादला दूर दूर ही रखती है। लेकिन अब वह अपने पिता से फ़ोन करती है कि बाबूजी विजय सुधर गया है और क्या मैं उससे शादी कर सकती हूँ। उसका पिता कहता है कि बेटी क्यों नहीं, तुम उसकी पत्नी हो, तुम शादी कर सकती हो, क्योंकि रश्मि ने उसको तलाक दे दिया था जब वह पढ़ाई कर रही थी। तो यह दोनों मिलकर के दोबारा से मंदिर में शादी करते हैं और रश्मि अपने पति के घर जाती है, उस घर को ही सुधारा जाता है और रोज़ ड्यूटी पर आया करती है और अपने पति की प्रॉपर्टी उसको वापस दिला देती है। तो पति की इनकम भी काफ़ी होने लगती है और शराब उसने छोड़ ही दी थी। तो यह बिखरा हुआ परिवार दोबारा से बस जाता है। कई बार दोस्तों परिवार बिखर जाते हैं लेकिन दोबारा वह नहीं बस पाते हैं, लेकिन ऊपर वाले की माया ऐसी होती है।
परिवार बिछड़े हुए परिवार भी बस जाया करते हैं किसी एक इंसान की समझदारी के चलते हुए। अगर रश्मि यहाँ पर चाहती तो किसी दूसरे से शादी कर सकती थी, किसी दूसरे एसडीएम से या अफसर से, लेकिन उसने अपने पति धर्म को नहीं छोड़ा, अपने बिगड़े हुए पति के परिवार को ही उसने दोबारा से संजो दिया। ऐसी औरतें बहुत कम देखने को मिलती हैं, लेकिन दोस्तों सौ में से एक दो परसेंट मिल जाया करती हैं। आपको हमारी ये कहानियाँ कैसी लगती हैं, इनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि जीवन के अंदर हमें ज़्यादा उड़कर नहीं चलना चाहिए, वरना जीवन को बिखरने में एक मिनट का, एक क्षण का टाइम नहीं लगता है। इसलिए हर कदम को संभाल कर रखना चाहिए, आगे पीछे की सोच कर चलना चाहिए। दोस्तों अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखा ज़रूर करें, जिससे कि हमें और ज़्यादा हमें उत्साह मिलेगा और अच्छी अच्छी स्टोरीज आपके सामने लेकर आएंगे। अगला प्रोग्राम मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें। जय हिंद, जय भारत।